हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आप सब देख रहे हैं Study with Abhi. तो दोस्तों आज है हमारी अवकल समीकरण पर पहली वीडियो Differential Equation में क्लास ट्वेल्थ में ये सब टॉपिक आता है, ठीक है। तो हम समझेंगे कि इस वीडियो में कि अवकल समीकरण होते क्या हैं और अवकल समीकरण की जो घात होती है यानी कि जो कोटि होती है और जो घात होती है उनको हम ऑर्डर और जो डिग्री होती है उनको निकालना हम सीखेंगे, ठीक है। तो पहले हम समझ लेते हैं कि अवकल समीकरण होता क्या है। जैसे हमने देखा होगा बीजी व्यंजक के जो समीकरण होते हैं उनमें एक्स वाई जेड होता है, ठीक है, कुछ चर होते हैं कुछ अचर होते हैं, उनको हम बोलते हैं बीजी व्यंजक जो होता है बीजी समीकरण, ठीक है। अब अवकल समीकरण क्या होता है, देखिए अवकल समीकरण भी एक्स होते हैं वाई भी होते हैं और एक चीज़ और होता है जैसे कि नाम से स्पष्ट है अवकल समीकरण यानी कि अवकलज होगा यानी कि डेरिवेटिव होंगे, ठीक है। किसका डेरिवेटिव होगा, जैसे यहाँ पे एक होता है डिपेंडेंट वेरिएबल जहाँ पे हमने लिखा स्वतंत्र चर, ठीक, इसको बोलते हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल और परतंत्र चर को बोलते हैं डिपेंडेंट वेरिएबल, यानी कि जैसे वाई एक्स पे डिपेंडेंट होता है, हम हमेशा d y by d x निकालते हैं, ठीक है। तो ऐसा d r by d theta भी हो सकता है, मतलब कोई भी हो सकता है, लेकिन ऐसे होंगे कि एक परतंत्र चर होगा एक स्वतंत्र चर होगा। परतंत्र चर का मतलब होता है जो कि किसी पे डिपेंड करता हो, जैसे वाई एक्स पे डिपेंड करता है, आर थीटा पे डिपेंड करता है, इस तरीके से कई सारे होंगे, ठीक है। तो ये होंगे। और क्या होगा उस समीकरण में कि देखिए यहाँ पे लिखा है स्वतंत्र चर के सापेक्ष जो होगा अवकल गुणांक विद्यमान होगा। अवकल गुणांक मतलब d y by d x, ठीक है। ऐसा समीकरण होगा जिसमें एक एक्स होगा वाई होगा और d y by d x होगा, वही अवकल समीकरण हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आते हैं हम निकालते हैं घात और कोटि, ठीक। घात यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पे समीकरण हमने लिख दिया है घात और कोटि यहाँ पे हम लिखेंगे, ठीक। आइए देखते हैं, देखिए यहाँ पे इतने सारे अवकल समीकरण लिखे हुए हैं, आप देख लीजिए अवकल समीकरण कैसे होते हैं, ठीक। यहाँ पे देखिए d r by d theta लिखा हुआ है, तो ये भी एक अवकल समीकरण है। यहाँ पे जो परतंत्र यानी डिपेंडेंट वेरिएबल है वो आर है आपका, और जो स्वतंत्र चर यानी कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो थीटा है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं घात कैसे निकालते हैं। देखिए किसी भी अवकल समीकरण का पहले कोट निकालते हैं। कोट निकालना सबसे आसान होता है। देखिए कोट निकालना सबसे आसान है, इसलिए मैं पहले आपको कोट बताऊंगा। देखिए कोट निकालने का मतलब है कि जितने अधिकतम ऑर्डर का डेरिवेटिव हो, यानी कि जितने अधिकतम बार अवकल अवकलज हुआ हो, ठीक है, कोटि का, उसे हम कहते हैं कि वो अवकल समीकरण की कोटि है। जैसे यहाँ पे एक बार महत्तम बार अवकलन हुआ है, ठीक है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसकी कोट एक है, ठीक। कोट एक होगी, कैसे हुई, क्योंकि d y by d x ही है। यहाँ पे भी देखिए अधिकतम कितने बार अवकलन हुआ है, एक बार, इसकी कोट कितनी होगी, एक होगी। देखिए यहाँ पे दो बार अवकलन हुआ है, ठीक, तो हम कहेंगे इसकी इसकी कोट कितनी है, दो है, क्योंकि दो बार अवकलन हुआ है, मतलब अधिकतम जितनी बार अवकलन होगा उस वही उतनी उसकी वो हो जाएगी, ठीक, कोट। देखिए यहाँ पे भी कितनी बार अवकलन हुआ है, अधिकतम एक, एक तो हम लिख देंगे, ठीक। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे भी d y by d x है, d y by d x है, यानी कि एक ही बार तो अवकलन हुआ है, घात चाहे जो हो, घात से नहीं मतलब है, केवल हमें कोट अभी देखनी है, ठीक है। कोट का मतलब जितनी अधिकतम बार अवकलन हुआ हो, तो यहाँ पर एक बार है, यहाँ पे भी एक आएगा। यहाँ पे देखें, यहाँ पर भी एक ही आएगा क्योंकि एक ही दिया है, ठीक है। और यहाँ पे देखें तो यहाँ पे दो बार अवकलन हुआ है, यहाँ पर एक बार, लेकिन हमें अधिकतम लेना है तो हम दो वाला लेंगे, इसलिए इसकी कोट कितनी होगी, दो। देखिए कोट निकालना कितना आसान है, सिर्फ आपको देखना है कि कितने बार अधिकतम अवकलन हुआ है, ठीक है। अब आते हैं घात पे।
घात में थोड़ा सा आपको सावधान रखना है, जैसे जो अधिकतम अवकलन अवकलज होगा उसकी जो पावर होगी वही हमारी घात कहलाएगी, ठीक है। जो उसकी घात होगी वही हमारे अवकल समीकरण की घात हो जाएगी। जैसे यहाँ पर अधिकतम अवकलज कितना है, एक, मतलब कि ये वाला है क्योंकि यही अधिकतम बार अवकलन हुआ है, ठीक है, तो इसकी पावर कितनी है यहाँ पे वन, ठीक, तो इसकी घात कितनी हो जाएगी वन, ठीक। यहाँ पे भी देखें अधिकतम बार अवकलन इसी का हुआ है, अवकलज यही है, इसकी घात कितनी है वन, तो इसकी भी घात कितनी हो जाएगी वन। यहाँ पर आए तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे अधिकतम बार जो जो अवकलज है वो यही है, ठीक है, अधिकतम अवकलज यही है, इसकी पावर कितनी है वन, तो इसका भी घात कितनी हो जाएगी वन। आइए इसको देख लेते हैं, इसमें ये वाला है अधिकतम अवकलज, ठीक है, इसकी पावर कितनी वन, तो इसकी भी वन हो जाएगी। आइए अब यहाँ पे हम देखते हैं, देखिए यहाँ पे जो अधिकतम अवकलज है, देखिए यहाँ पे भी एक ही बार हुआ है, यहाँ पे भी एक ही बार हुआ है, तो जो अधिकतम बार अवकलज हुआ होता है उसकी घात जो होती है, देखिए यहाँ पे ये अधिकतम बार अवकलज ये हुआ है तो इसकी जो घात होगी ये भी है यहाँ भी, लेकिन ये बड़ी वाली घात है इसलिए बड़ी वाली घात लेंगे और इसकी घात कितनी हो जाएगी दो, ठीक। इस तरीके से यहाँ पे आते हैं। एक चीज़ ध्यान रखिए अवकल समीकरण की घात निकालने में कि हमेशा अवकल समीकरण जो होना चाहिए वो भिन्नात्मक घातों से मुक्त होना चाहिए। जैसे यहाँ पे भिन्नात्मक घात है तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड का इसका स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर करने के बाद भी घात उतनी ही आएगी, लेकिन हमें हमेशा कर लेना है, कई बार आंसर अलग भी होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे अधिकतम बार अवकलज कितना है, ये वाला है, इसकी पावर टू है, ऊपर करड़ी लगी है, दोनों का स्क्वायर कर देंगे तब भी घात हमारी कितनी आएगी टू, ठीक है। तो यहाँ पे करड़ी लगी हुई है, इसका इसको हम स्क्वायर कर देंगे दोनों साइड का, तब भी घात इतनी ही आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी घात हो जाएगी दो। और यहाँ पे अगर हम घात देखें तो अधिकतम बार की अवकलज क्या है, मतलब अधिकतम अवकलज क्या है, ये वाला, क्योंकि इसमें दो बार हुआ है, इसमें एक ही बार हुआ है, ये वाला है तो इसकी पावर कितनी है तीन, तो इसलिए इसकी पावर हो जाएगी तीन, इसकी पावर नहीं होगी, ठीक है। अगर यहाँ चार भी होता तो भी अवकलज की जो अवकल समीकरण है इसकी घात चार नहीं होती, क्योंकि जो अधिकतम अवकलज होता है उसकी पावर हम देखते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरीके से हम अवकल समीकरण की घात और कोट निकालते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो समझ में आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.